नमस्कार, मैं MahaVastu Acharya Vishal Shah. आज मैं आपसे बात करूंगा कि MahaVastu में कितने प्रकार के Entrances होते हैं, कितने मुख्य द्वार होते हैं और उनके असर क्या होते हैं। MahaVastu के संशोधक Dr. Khushdeep Bansal ने अपने हजारों केस स्टडीज में ये पाया कि मुख्य द्वार Entrances के इफेक्ट्स एकदम सटीक होते हैं। बत्तीस प्रकार के अलग-अलग Entrances की अलग-अलग इफेक्ट्स, उनकी असरें कम से कम अस्सी से पंचानवे प्रतिशत की मैच होती पाई गई है। केबी सर का मानना है कि मुख्य द्वार सबसे महत्वपूर्ण चीज है। क्यों? क्योंकि आपका जो अपना ब्रह्मांड है, आपका भवन, मतलब आपका खुद का ब्रह्मांड, वो बाहरी ब्रह्मांड से किस द्वार से कनेक्ट होता है, वो सबसे महत्वपूर्ण चीज गिनी जाती है, होती भी है। तो MahaVastu में कुल बत्तीस प्रकार के Entrances कहे गए हैं। महत्वपूर्ण चार दिशाएं उत्तर, पूर्व, दक्षिण और पश्चिम, हर एक दिशा के आठ आठ Entrances, इस तरह से कुल मिलाकर बत्तीस Entrances, बत्तीस मुख्य द्वार। तो नॉर्थ उत्तर दिशा के आठ मुख्य द्वारों को हम एन वन से लेकर के एन एट तक पहचानेंगे। उसी तरह ईस्ट के ई वन से ई एट, साउथ के एस वन से एस एट तक और वेस्ट के डब्ल्यू वन से डब्ल्यू एट। और बारी-बारी हम चारों दिशाओं के आठ आठ Entrances के क्या इफेक्ट्स होते हैं, क्या असर होते हैं, वो देखेंगे। तो नॉर्थ से शुरू करते हैं। एन वन, एन वन का एंट्रेंस हमें नुकसान देता है दूसरों के गलत इंटेंशन की वजह से। एन टू का एंट्रेंस घर में रहने वालों को एनिमिटी और जेलसी की फीलिंग देते हैं। ऐसा लगता है कि लोग हमसे बहुत जेलस है और लोग हमारे दुश्मन हैं। एन टू के बाद एन थ्री का जो एंट्रेंस है बहुत ही शुभ गिना गया है। एन थ्री का एंट्रेंस ढेर सारे रुपए देता है। एन फोर का एंट्रेंस भी एन थ्री जैसा ही है, ढेर सारे पैसे और प्रगति देता है। एन फाइव का एंट्रेंस हमें धार्मिक स्वभाव का बनाता है, रिलीजियस नेचर देता है। एन सिक्स का एंट्रेंस सोसाइटी के साथ कनेक्टिविटी बहुत ही वीक कर देता है। एन सेवन के मुख्य द्वार वाले घरों में लड़कियां अपनी परंपराओं के विरुद्ध चली जाती है। और एन एट का एंट्रेंस हायर बैंक बैलेंस देता है, बैंक बैलेंस बढ़ा के देता है। नॉर्थ के बाद देखते हैं हम ईस्ट डायरेक्शन के आठ Entrances के असर। ई वन का entrance fire, accident and losses देता है। ई टू का एंट्रेंस वेस्टफुल एक्सपेंडिचर्स देता है। ई थ्री का एंट्रेंस मनी, प्रॉफिट और सक्सेस देता है, सफलता और पैसे।
ई फोर का एंट्रेंस देता है monetary benefits due to connectivity with influential people in government. E five का एंट्रेंस देता है एक्सेसिव एंगर, आदमी को गुस्से वाला बना देता है। ई सिक्स का एंट्रेंस देता है कमिटमेंट फेलियर, मतलब जो कमिटमेंट हम करते हैं वो पूरा नहीं कर पाते। ई सेवन का एंट्रेंस इंटेंसिव बिहेवियर देता है और ई एट का एंट्रेंस चोरी, अकस्मात या नुकसान देता है। ईस्ट के बाद हम देखेंगे साउथ के आठ एंट्रेंसेस के क्या इफेक्ट्स होते हैं। एस वन का एंट्रेंस नेगेटिव इफेक्ट प्रोड्यूस करता है चिल्ड्रन के लिए। घर में खासकर जो मेल चिल्ड्रन होते हैं उनके लिए नेगेटिव इफेक्ट क्रिएट करता है। एस टू का एंट्रेंस उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है जो लोग जॉब वर्क करते हैं, एमएनसी में जो लोग काम करते हैं उनके लिए भी अच्छा होता है, पॉजिटिव रहता है। अगेन एस थ्री का एंट्रेंस सक्सेस, मनी और प्रॉफिट्स देता है और एस फोर का एंट्रेंस प्रॉफिटेबल आउटपुट देता है। एस फोर का एंट्रेंस इंडस्ट्रीज के लिए काफ़ी अच्छा कहा गया है। एस फाइव का एंट्रेंस डेप्ट्स देता है और मेंटल ब्लॉकेज देता है। एस सिक्स और एस सेवन का एंट्रेंस पॉवर्टी देता है, गरीबी, और एस एट का एंट्रेंस डिस्कनेक्ट करवा देता है बाकी दुनिया से। और आखिर में हम देखेंगे वेस्ट डायरेक्शन के आठ एंट्रेंसेस के असर। डब्ल्यू वन का एंट्रेंस फाइनेंशियल पोजीशन को बहुत वीक कर देता है। डब्ल्यू टू का एंट्रेंस इनसिक्योरिटी और इंस्टेबिलिटी देता है। डब्ल्यू थ्री का एंट्रेंस मनी, प्रॉस्पेरिटी और ग्रोथ देता है। डब्ल्यू फोर की एंट्रेंस हैप्पी और स्मूथ लाइफ देती है। डब्ल्यू फाइव का एंट्रेंस आदमी को परफेक्शनिस्ट बनाता है, मगर थोड़ा ज़्यादा उसका एटीट्यूड बहुत ज़्यादा परफेक्शनिस्ट वाला हो जाता है और उनके गेन्स के एक्सपेक्टेशंस भी काफ़ी बढ़ जाते हैं। डब्ल्यू सिक्स का एंट्रेंस मेंटल डिप्रेशन देता है। डब्ल्यू सेवन का एंट्रेंस ड्रग एडिक्शन देता है। आदमी एडिक्टेड हो जाता है नशे करने के लिए और उसका कारण ये होता है कि आदमी अपनी जनरल हैप्पीनेस खो देता है। डब्ल्यू एट का एंट्रेंस आदमी को अनलॉफुल और अनफेयर प्रैक्टिसेस करवाता है, स्वार्थी बना देता है, खुद के बेनिफिट के लिए वो कुछ भी कर लेता है। तो इस प्रकार से मैंने आपसे बत्तीस प्रकार के एंट्रेंसेस की बात करी और आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि करीब नौ से दस एंट्रेंसेस ऐसे हैं जो शुभ है, अच्छे हैं और उसके अलावा करीब बाईस एंट्रेंसेस ऐसे हैं जो ठीक नहीं है। मगर MahaVastu की छोटी छोटी रेमेडीज से इन नेगेटिव एंट्रेंसेस के इफ़ेक्ट्स को काफ़ी हद तक नलीफाई किया जा सकता है। तो आप लोग भी चेक करिए अपने घरों में, ऑफिस में या काम की जगह या जो भी आपका भवन है।
जिस भवन का, जिस जगह का आप Vastu देखना चाहते हैं, सबसे पहले उनके Entrances चेक करिए और देखिए कि आपका अपना ब्रह्मांड बाहर के जगत से किस द्वार से जुड़ा हुआ है। आप MahaVastu से जुड़े हैं, आपका प्यार है, आपकी श्रद्धा है MahaVastu में और के बी सर में। तो मैं आपको एक बात कहूँगा, आप सभी लोग अपने घर का एक टू द स्केल मैप ज़रूर बनवाएं। किसी एक्सपर्ट की राय लेकर के अपने घर का टू द स्केल मैप, जिसमें एक्टिविटी, यूटिलिटी और ऑब्जेक्ट्स मार्क किए हो, वैसा बनवाइए। उसे बहुत अच्छे से ग्रेड करके हमेशा अपने पास रखिए, ताकि फ्यूचर में कभी भी आप MahaVastu की किसी भी प्रकार के टेक्निक से अपने घर में Vastu दोषों का निवारण करना चाहे तो आपको बहुत आसानी रहेगी। उसके अलावा आप MahaVastu के किसी भी आचार्य या एक्सपर्ट से जुड़कर उनकी सलाह लेकर भी किसी प्रकार के चेंजेस या रेमेडीज़ करवाना चाहते हैं, तब भी आपको ज़रूरत रहेगी, तो इसे करवाइए। आप सब बहुत खुश, सेहतमंद और समृद्ध रहे, ऐसी प्रभु से प्रार्थना करता हूँ। नमस्कार।
हर घर होगा MahaVastu.